मैं धारक को इतने रुपे अदा करने का वचन देता हूँ अक्सर आपने करंसी नोट्स पर इस लाइन को देखा होगा जहाँ पर RBI गवर्नर का सिगनेचर होता है क्या कभी आपने सोचा है कि इसका क्या मतलब होता है वो कैसे ये वचन ये कैसे ये प्रॉमिस यहाँ पर कर रहे हैं कि आपको इतने रुपे वो देंगे आपने अक्सर ये भी सुना होगा कि RBI जो है वो हमारी सरकार को जो RBI के पास सर्प्लस पैसा होता है वो दे देती है तो अगैन यहाँ पर भी एक सवाल आता है कि कैसे कैसे जो सर्प्लस होता है RBI के पास सबसे पहले तो वो RBI के पास कैसे आता है और वो सरकार को कैसे देती है और उसके साथ साथ आज का सबसे इंपोर्टन सवाल की RBI जो सर्प्लस देता है उसके लिए RBI के खुद के पास वो सर्प्लस कहां से आता है यानि RBI actually कमाता कैसे है इन सभी सवालों के जवाब आपको आज के सेशन में मिलने वाले हैं Hello everyone, myself Pinky और मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ अड़ा 24-7 पर चलिए, आज का सेशन हम शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको ये जान लेना होगा RBI के बारे में कुछ चीज़े जान लेनी होगी जहां पर हमें पता है कि 1934 में Britishers के टाइम पर इसको बनाने के लिए एक Act पास किया गया था और फाइनली 1935 में जो है इसका Establishment RBI का हुआ उसके बाद 1948 में इसका Nationalization हुआ राश्टर करण हुआ यह हम सबको पता है और फाइनली 1900 या फिर आप बोल सकते हैं 1949 में यह एक सरकारी संस्था बेसिकली बन गई यह था थोड़ा सा RBI के बारे में कुछ चीज़े उसके बाद आपको आपका शायद यह सवाल आता है हम सबको पता है RBI जो है वो Currency Notes इशू करता है यह जो है पावर जो है RBI को Currency Note इशू करने की कहां पर लिखी हुई है Reserve Bank of India 1934 के Act में and that two कौन से कहां पर Section 22 Clause 1 में 1934 के Act में यह लिखी गई है कि RBI के पास यह Authority है कि वो जो है पैसे इशू करनसी चाप सकता है और basically इशू कर सकता है Last में मैं आपको कुछ एक बहुत interesting point और बहुत ही एक fact, interesting fact बताने वाली हूँ but वो towards the end मैं आपको बताऊंगे अभी के लिए हम यहाँ पर कुछ और चीज़े जान लेते हैं तो क्योंकि मैं printing, पैसो का print करने की, उनकी issue करने की बात कर रही हूँ के जगा है, नासिक में यह print होते हैं, महराष्टरा में, उसके बाद मैसूर करनाटका में और उसके बाद एक बहुत important जगा है, देवास करके मद्ध प्रदेश में यह कुछ important sites है, जहाँ पर printing press है, हमारी currency notes के लिए इन में से कुछ printing presses को हमारी सरकार समालती है, और कुछ को हमारा central bank यानि की RBI समालता है, अक्सर आपने news में यह देखा होगा कि RBI जो है, वो अपना surplus, मतलब उसके पास जो पैसा बच गया है, जो पैसा extra है वो सरकार को दे रहा है, या फिर सरकार बोलती है, कि आप जो है, हमें अपना यह extra पैसा दे दीजे, तो यह आप देख सकते हो, जो यह increasing trend है, 2010 से अगर आप compare करो, तो यह trend जो है, वो बढ़ ही रहा है, मतलब RBI जो है, वो जादा से जादा पैसा, जादा से जादा अपना surplus जो है, वो सरकार को transfer कर रहा है, उससे पहले हम यह जाने, कि किस तरीके से RBI जो है, वो basically अपना surplus transfer करता है, उससे पहले हमें यह समझना पड़ेगा, कि RBI की जो पूरी balance sheet है, उसके पास, उसमें surplus का मतलब क्या है, कहां से RBI कमा रहा है, तो मान लो, अगर asset और liability, इन दोनों को हम subtract करते हैं, minus करते हैं, और जो भी result आता है, अगर positive में result आ रहा है, मतलब RBI के पास पैसा जो है, वो surplus में है, और अब वो इस surplus का कुछ percentage, कुछ हिस्सा किसको दे सकता है, सरकार को दे सकता है, यह कौन decide करता है, यहाँ पर यह हम already देख चुके हैं, यह सवाल में शुरू से यहाँ पर आपको कहने लग रही हूँ, कि RBI जो है, यह surplus देता है सरकार को पर, यहाँ पर सबसे बड़ा मुद्दा आता है, कि यह surplus तो दे देगा, सरकार को पर RBI, कि RBI actually में कमाता कैसे है, मैंने आपको balance sheet दिखाई, पर उसमें हमने technicalities नहीं देखी, अब next slide में मैं आपको कुछ technical चीज़े बताने वाली हूँ, exactly वो बताने वाली हूँ, जिससे RBI जो है, वो कमाता है, तो ध्यान से यहाँ पर देखेगा, सबसे पहला है gold, देखे, RBI जो है, सोने को खरीदता है, और मानलो, सोना जो है, एक मैं example लेती हूँ, सोना जो है, RBI ने 100 रुपय में खरीदा, कुछ तोला सोना खरीदा, और उस 100 रुपय की जो है, कीमत अब बढ़ गई है, मानलो, 200 रुपय हो गई है, तो जो 200 रुपय में वो जो है, बेच देगा, सो बेसिकली, जो मुनाफ़ा होगा, वो RBI का होगा, सोने की खरीद और विकरी से RBI कमाता है, दूसरा है, कहां से कमाता है, deposit with foreign banks, आपको पता है, RBI का बहार के Central Bank, बहार के देशों के जितनी भी Central Bank है, जैसे हमारे यहां पर RBI है, बहार के देशों में भी Central Banks है, जैसे Bank of England हो गया, सब देशों के अलग-अलग Central Banks है, वहां पर RBI पैसा जमा करके रखता है, नहीं सिर्फ Central Bank में, IMF हो गया, आपका International Monetary Fund हो गया, World Bank हो गया, यहां पर भी RBI का पैसा जमा होता है, और यहां से यह बहार जो पैसा निवेश नहीं, जमा जो करके रखता है, वहां से कुछ बयाज आता रहता है, इंट्रस्ट आता रहता है, वहां से भी RBI कमाता है, तीसरा है interest on its bond holding, bond holdings जो होते हैं, मैं आपको बताती हूं, bank जो हैं, आपको चार्ज करता है उससे भी RBI कमाता है यह आपको पता होगा हमने रेपो रेट में यह पढ़ा था इसको रेपो रेट कहते हैं कि जी आप गवर्मेंट सेक्योरिटीज अपनी गिरवी रग दो बैंक जो है वो पत्रवी रग देते हैं और RBI उसके बदले लोन दे देता है और उस लोन पे जो इंट्रस्ट चार्ज किया जाता है उसको हम रेपो rate कहते हैं और उसी इंट्रस्ट रेट से जो है RBI कमाता है जी अभी रेपो रेट काफी है चलिए आप बात कर लेते हैं कि यह जो surplus है यह कौन decide करता है कि कितना surplus दिया जाएगा सरकार को कितना नहीं दिया जाएगा देखे इसके लिए बहुत ही famous एक committee आई थी जिसको हम बिमल जलान committee बोलते हैं आपको यह ध्यान रखना है आपके किसी भी exam में पूची जा सकती है तो इस committee ने यह suggest किया कि देखे आपके पास जितना भी surplus पैसा है मतलब extra पैसा जो है मालों आपने जितना भी अपना खर्चा निकाल के जितना भी आपका profit है अपना खर्चा निकाल के जो आपके पास बचा वो आप सरकार को दे दो अब कितना पसेंट आपको रखना है यह बिमल जलान committee ने बताया कि जितना भी surplus है उसका 5.5 to 6.5% आप अपने contingency fund के as a contingency fund रख लो contingency का मतलब है कि emergency के टाइम पे अगर वो पैसा आपको इस्तमाल आ जाएगा जैसे for example COVID जैसे situation आ गई थी COVID जैसे हमारी अगर आ जाती है तो इतना पसेंट आप पैस अपने पास रखो अपने surplus का अगर कोई emergency आ जाती है तो आप इससे पैसा यूज कर लीजेगा और बाखी ये emergency वाला निकालके जितना भी आपके पास पैसा बचा वो आप सरकार को दे दीजे राइट ये किस ने तह किया बिमिल जलान कमीटे ने राइट ये कमीटे यहाँ पर important हो जाती है याद रखेग अब यहाँ पर बहुत सारे students का एक बहुत बहुत famous question रहता है कि माम इतना कुछ जमेला RBI करता ही क्यों है कि अगर मंदी आ रही है तो कुछ-कुछ पॉलिसी इसके तूछ चीजों को ठीक करने के कोशिश कर रहा है वो सीधा print क्यों नहीं कर देता पैसे और बाट क्यों नही चीजे करी हैं control करने के लिए but as you can see बहुत जादा वहाँ पर महंगाई बढ़ गई है यह इसलिए हुआ है क्योंकि वहाँ की policies अच्छी नहीं थी वहाँ पर भी पैसा ऐसे चाप के लोगों को दे दिया गया जिससे जो है महंगाई बहुत जादा बढ़ गई लोगों की जि से क्या होगा directly महंगाई बढ़ेगी inflation बढ़ेगी इसलिए printing money is never a good option like ऐसे ही आप जितना भी unlimited पैसा चापके नहीं बाट सकते हो right अब बात कर लेते हैं एक सबसे important सवाल की कि कि कितना जो है पैसा जो है RBI loan में दे सकता है देखे जितना भी RBI के पास gold होता है और जितना भी R पैसा RBI के पास है उतना ही RBI आगे loan दे सकता है ठीक है इससे जादा रखम RBI जो है वो loan में नहीं दे सकता वरना again फिर महंगाई जो है वो बढ़ जाएगी ठीक है जी चलिए तो ये कुछ चीजे हैं आप देखे RBI का सिर्फ एक ही काम नहीं होता है कि आपको पैसे कमाने है और ये सब चीजे करनी है RBI का एक और बहुत important काम होता है जो कि क्या है कि हमें economy में price को stabilize करके रखना है price stability रखनी है ठीक है demand and supply का जो curve है उसमें instability नहीं आनी चाहिए right price किसी भी चीज का ना तो बहुत जादा होना चाहिए ना बहुत जादा मंदी आनी चाहिए किसी भी इसको make sure करने के लिए RBI जो है अपनी एक नीती इस्तमाल करता है जिसको हम monetary policy कहते हैं जिसके बहुत सारे tools होते हैं right बहुत सारे tools होते हैं कुछ important tools में यहाँ पर आपको बता देती हूँ सबसे पहला है CRR cash reserve ratio जहां पर RBI क्या कहता है banks को कि आप जी अपना जो total आपका NDTL ह total जो आपका deposit है उसका कुछ certain amount आप हमारे पास deposit करके रख दीजे right दूसरा tool है statutory liquid ratio जहां पर RBI क्या कहता है bank को कि आप अपनी खुद की तिजोरी में यानि bank अपनी खुद की ही तिजोरी में 18% अपने total deposit का रखता है ताकि अगर किसी भी तरीके की कोई emergency आती है तो basically यहां से यहां से वो maintain हो जाए यह सारी चीजे कौन इंस्ट्रक करता है RBI इंस्ट्रक करता है क्यों इंस्ट्रक करता है ताकि market में price एक stable level पे बना रहे ठीक है ऐसा ना हो जाए कि बहुत जादा महंगाई हो गई है या फिर economy एकदम डाउन चली गई है बहुत जादा मंदी आ गई है उसके अलावा बहुत सारे होते है repo rate होता है reverse repo rate होता है open market operations MSF भी होता है जो emergency funding जिसको हम बोलते हैं तो यह सारे जो हैं वो tools है इनका मतलब मैं आपको already समझा चुकी हूँ right अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरे economy वाले lectures जाके देख सकते हैं जहाँ पर मैंने repo rate हाला कि मै पूरा session था आपको यह अच्छा लगा होगा interesting लगा होगा समझ आया होगा कि exactly RBI कैसे कमाता है और RBI का सिर्फ कमाने के अलावा और क्या-क्या function होता है जाते-जाते मैं आपसे दो चीजे शेयर यहां पर करना चाहती हूँ अच्छा वो शेयर करने से पहले मैं आपको बता यह हमने यहाँ पर जितने भी बात करी है यह सिर्फ और सिर्फ करन्सी नोट की बात करी है 500 का जो भी आप बोलते हो 2000 का आपका नोट होगा नोट होगा यह होते है currency notes हमने पूरे लेक्चर में currency notes की बात करें यह आप ध्यान रखें हमने coins की बात नहीं करी है क्योंकि coins चापने का जो जिम्मेदारी होती है coins बनाने की minting की जो जिम्मेदारी होती है वो RBI की नहीं होती है वो होती है हमारी भारत सरकार की और यह लिखा हुआ है coinage act 1906 में जैसा कि आप यह act का यहाँ पर copy देख सकते है coinage act 1906 में यह लिखा हुआ है कि जो हमारी जो हमारे जो हमारी जो भारत सरकार है उनकी यह responsibility है तो coins जो है वो RBI की responsibility नहीं होते यही interesting fact था जो मुझे आपको बताना था जाते जाते दो चीजे मेरे मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सबसे पहले अगर आपको कोई भी book हमारे यहां से ADA247 के application से खरीदनी है तो सारी books पे आपको 22% off अभी मिल रहा है और इस discount को avail करने के लिए आप सभी Y674S code यूज कर सकते हैं आपके लिए बहुत जादा beneficial होगा और at the end मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ ADA247 regulatory bodies पर मेरा ये एक बहुत बड़ा मैं initiative लेकर आई हूँ जिसका नाम है The Bigger Picture जो की जहाँ पर मैं आपको current face cover करवाती हूँ आपके किसी भी competitive exam के लिए current face यहाँ पर cover करवाये जाते हैं रोज सुबर 7 से 8 बजे मैं आपसे यहाँ पर live मिलती हूँ यहाँ पर आपको PDFs भी provide करी जाती है आपका revision भी होता है आपके test भी proper manner में conduct करे जाते हैं तो मैं आप सभी से request करूँगी कि आप सभी मुझे जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं कल सुबर 7 बज़े आकर मिलिए The Bigger Picture में आज के लिए इतना ही कल मैं फिर से कुछ important topic के साथ आऊंगी Till then, stay tuned, thank you so much